दिखिए बहुती एक विचित्र प्रकार की बात अब सामने आई है कि एक राश्टियस्तर के बहुत प्रतिशित चैनल ने जो वीडियो जारी किया है और जो स्टिंग ओप्रेशन किया है जिसके अंदर ऐसे जो परस्ट बता रहे हैं कि हमारे पास एक दम निर्देश आ गए थे और वो निर्देश ऐसे थे कि जो भीड है उसको जाने नहीं देना रास्ते सारे जो है बंद करने हैं और इस प्रकार की जानकरियां वो पुलिस के माध्यम से मिल रही हैं और साथ में जो वहां की CID है वो CID का भी खुलासा हो रहा है कि CID ने स्पस्ट बताया है यह यह चीज़े हो सकती है मौसम खराब है और किसी परकार की कोई अर्चन आती है यह यह नि एक परकार की उसकी पुखता जो है इंजाम करने हैं लेकिन इंजाम करने तो दूर उन्होंने सपस्ट निर्देश दिये हैं किसानों के नेताओं को कि उनका रास्ता कैसे रोकना है क्या करना यह सारा उस स्टिंग ओपेशनी में आया है यह बहुत ही एक घिनोनी हरकत पंजाब सरकार की और से की गई है और जिसमें प्रधान मंत्री जैसे व्यक्तित्व की जानकों खत्रे में किस परकार से डाला गया है इसकी घोर निंदा पहले भी बने की है आज मैं फिर निं सुप्रीम कोर्ट में भी जब इसके बारे में कहा गया तो सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी बनाई है जस्टिस इंदु मलोतरा की देखरेख में एक कमेटी बनी है पांच लोगों की और यह कमेटी बहुत जल्दी रिपोर्ट देगी निश्य रूप से जो सचाई है वो सामने आएगी और सचाई आने के बाद पंजाब के जो मुख्यमंतरी है चन्नी जी और कॉंग्रे सरकार उनका जो पताक्षिप होगा और इसका एक घिनोना हरकत जो हुई है इसकी निंदा जितनी की जाए उतनी कम है और जैसे ही फुर्व कोर्ट की रिपोर्ट आएगी सच सामने चीजन जो है उसको प्रदानमंतरी की सुरक्षा अपने आप में सब्सक्राइश के लिए सबसे बड़ी चीज होते हैं उसके उपर राजनीजिक करना कि प्रदानमंतरी चाहे वो राश्ट्री कारपों जाएं और प्रदेश के कारके में जाएं वो तो बहुत बड़े जनता को समर्पित करने जा रहे थे और उसमें अगर जनता बुलाई भी जाती है उनको जनता सुनने के लिये जाती है तो उसमें कोई आपती नहीं है अपती होनी भी नी चाहिए वहाँ पर भीड जो है बहुत भारी भीड जुटने वाली थी लेकिन इससे घबरा करके क्योंक ने रपे से जाए उनकी रख्शा रख्शा करना ये प्रदेश सरकार का काम होता है पंजाब सरकार इसमें कोई दोराया नहीं है सब मानते हैं स्पोंटेनियस ना हो करके यह स्पोंसर्ड था पुरा का पुरा पुरा एक दम उसी बात की तो यह स्टेंग उप्रेशन के माध्यम से आया है पुलिस के लोग उसको एक ऐसे चो सारी बाचित अपनी बता रहे हैं लिखित और वो जहां पढ़के सुना रहे हैं क किस परकार से उनको इंस्ट्रक्शन आई थी और कैसे उन्होंने सारे चीज़ को यानि एक परकार से उसका अंजाम देना था वो स्वारी बातें स्टेंग उप्रेशन के माध्यम से आई हैं अगर इस स्टेंग उप्रेशन हुआ है तो इसमें कोईने को सत्यता है सच्चा ही है तब इस स्टेंग उप्रेशन के माध्यम से उसकी जो निंदा है मख्यमंतरी पंजाब के बारे में हम लोग कर रहे हैं इसी करकार से कर रहे हैं